आज की वीडियो में आप इंडियन सिंगर Amar Singh Chamkila ki kahani के बारे में जान पाएंगे। Amar Singh Chamkila 21 जुलाई 1960 में पैदा हुए और इनकी वफात 8 मार्च 1988 में हुई। Amar Singh Chamkila Chamkila एक हिंदुस्तानी गुलकार और पंजाबी मौसीकी के मौसीकार थे, म्यूजिशियन थे। 8 मार्च 1988 को चमकीला और इनकी बीवी अमरजोत और इनके बैंड के दो अफराद समेत इन सबको मर्डर कर दिया गया और ये इंडिया की हिस्ट्री का एक ऐसा केस है जो अभी तक हल नहीं हो सका है। ये एक अनसोल्व मिस्ट्री है। Amar Singh Chamkila को पंजाब के बेहतरीन लाइव स्टेज परफॉर्मर में से एक समझा जाता है और वो गांव के लोगों में बेहद मकबूल थे। इनकी माहाना बुकिंग बाकायदगी से महीने के दिनों की तादाद से ज़्यादा थी, यहाँ तक कि वो दिन में कई शो किया करते थे। चमकीला को आमतौर पर अब तक सबसे बड़े और बाअसर पंजाबी फनाकारों में शुमार किया जाता है। इनकी मौसीकी में पंजाबी गांव की ज़िंदगी की अक्कासी जो नज़र आती है। इनकी पंजाबी मौसीकी गांव की ज़िंदगी से जो काफ़ी मुतासिर नज़र आती है। इनकी शायरी में मौसीकी में गांव की ज़िंदगी का अक्स नज़र आता है और ये गांव की ज़िंदगी वो ज़िंदगी थी जिसमें ये पलकर जवान हुए थे। इनके गानों में आमतौर पर गैर अज़दवाजी ताल्लुकात, एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशनशिप, नाजायज़ ताल्लुकात, आने वाले वक्त, शराब नोशी और मनशियात के इस्तेमाल और पंजाबी मर्दों के गर्म मिजाज के बारे में गाने लिखे। चमकीला ने एक मुतनाज़ा शोहरत हासिल की, एक कंट्रोवर्शियल रेपुटेशन हासिल की। इनके गानों पर एतराज़ करने वाले अफराद के अलावा इनके जो चाहने वाले थे, चमकीला के जो हामी थे, इनकी फोहश मौसीकी के लिए ये लोग अपनी ये राय देते थे कि चमकीला के गाने पंजाबी सकाफत और माशरे की सच्ची अक्कासी करते हैं। इनके सबसे मशहूर जो हिट सॉन्ग्स थे उनमें पहले ललकारे नाल, एक मजहबी अकीदती गीत बाबा तेरा ननकाना और तलवार में कल गिर दी। ये ऐसे गाने और गीत थे जो उन्होंने अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड नहीं करवाए थे। ये ज़्यादातर लाइव स्टेज पर गाते थे, लेकिन उन्होंने एक मकबूल गाना जट दी दुश्मनी गाना लिखा जिसे बहुत सारे पंजाबी फनकारों ने अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करवाया। चमकीला अपने पहले रिकॉर्ड किया गाना जिसका टाइटल तकवे ते तकवा और ये इनका पहला रिकॉर्ड शुदा गाना था और इस गाने की वजह से वो मशहूर हुए। अमर सिंह का बर्थ नेम जो है वो दैनी राम था और इनको इंडस्ट्री में चमकीला के नाम से जाना जाता है। इनके पैदाइश इंडिया के सूबा पंजाब के एक ज़िला लुधियाना की लुधियाना के एक इलाके डुगरी में पैदा हुए। 21 जुलाई 1960 में इनकी पैदाइश हुई। इनके मर्डर की अगर बात की जाए तो इंडिया के सूबा पंजाब के एक गांव महसमपुर में 8 मार्च 1988 में महज सताईस साल की उम्र महज सताईस साल की उम्र में इनका मर्डर हो गया। अगर इनकी म्यूजिक की जॉनरा की बात की जाए तो उन्होंने पंजाबी सॉन्ग, डुएट गाए, सोलोज गाए, फोक यानी लोक गीत गाए और मजहबी गीत गाए। इंडस्ट्री में एज ए सिंगर, म्यूजिशियन और कंपोजर काम किया। चमकीला एक ऐसे इंसान थे जो अपने गानों को खुद लिखते थे और इनकी धुन भी तैयार करते थे और साथ गाते भी थे और इंस्ट्रूमेंट जो वो बजा सकते थे, तुम्बी ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट था जो आप अक्सर उनके हाथ में देख सकते हैं। आप इनके वीडियोस में ये तुम्बी इंस्ट्रूमेंट जो है वो उनके हाथ में देख सकते हैं, हारमोनियम और ढोलक बजा सकते थे। और इनके काम करने का जो दौरान एक टाइम पीरियड था वो उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ अट्ठासी तक का टाइम पीरियड था। तकरीबन नौ से दस साल इन्होंने काम किया। इनकी दो बीवियां थीं। इनकी पहली बीवी से इनकी दो बेटियां हैं और दूसरी शादी उन्होंने अपनी साथी फनकारा जो साथी सिंगर थी जिनके साथ इनकी जोड़ी बनी amarjot chamkila ने अमरजोत से शादी की और इनसे एक बेटा है। और ये मार्च का महीना चल रहा है और इस मंथ की आठ तारीख को उनकी बरसी अभी गुजरी है। चमकीला के गांव में जहां इनकी आखिरी रसूमात अदा की गई उस जगह को इनके नाम से मंसूब कर दिया गया है। अब वहां हर साल लोग चमकीला से अपनी मोहब्बत और अकीदत का इजहार करने आते हैं। इस साल भी बहुत सारे ऐसे अफराद, ऐसे सिंगर्स जो उनके स्टाइल को अपनाए हुए हैं और चमकीला के अंदाज से अब भी सिंगिंग कर रहे हैं। ऐसे सिंगर्स हर साल यहाँ पे आते हैं और अपनी मोहब्बत और अकीदत का इजहार करते हैं। इनकी इब्तदाई ज़िंदगी की अगर बात की जाए तो Amar Singh Chamkila इंडिया के सूबा पंजाब की एक तहसील लुधियाना के एक गांव दुगरी में पैदा हुए। इनका असल नाम धनी राम था। Amar Singh Chamkila इक्कीस जुलाई उन्नीस सौ साठ में एक सिख चमार कम्युनिटी में पैदा हुए। चमकीला अपने वालिदैन का सबसे छोटा बच्चा था। इसकी वालदा का नाम करतार कौर और बाप का नाम हरी सिंह संदिला था। इनकी इब्तदाई तालीम दुगरी गांव के एक गुज्जर खान प्राइमरी स्कूल में हुई। चमकीला एक इलेक्ट्रिशियन बनना चाहता था लेकिन वो इलेक्ट्रिशियन ना बन पाया तो रोजगार के लिए उन्होंने लुधियाना की एक कपड़े की मिल में काम किया। मौसीकी की कुदरती सलाहियत के साथ साथ उन्होंने उन्होंने हारमोनियम और ढोलकी बजाना सीखा। उन्नीस सौ अठहत्तर में चमकीला ने अपने एक बेस्ट फ्रेंड कुलदीप पारस के साथ पहली बार सुरिंदर शिंदा से मुलाकात की। जब शिंदा ने अठारह साल चमकीला को गाते हुए सुना और आखिरकार उसे ऐसा लगा कि उसे वो शख्स मिल गया है जिसकी उसे तलाश थी। चमकीला ने दूसरे पंजाबी लोक फनकारों के साथ मिलकर काम किया जिनमें के दीप, मोहम्मद सादिक और शिंदा शामिल हैं। चमकीला ने शिंदा के लिए कई गाने लिखे। चमकीला सोलो करियर बनाने से पहले शिंदा के साथ ही काम करता रहा। सोलो करियर के बाद उन्होंने अपना स्टेज नाम रखा Amar Singh Chamkila। पंजाबी में चमकीले का मतलब है चमकने वाला। चमकीला ने सबसे पहले एक फीमेल सिंगर गुलकारा सुरिंदर सोनिया के साथ काम किया जो पहले सुरिंदर शिंदा के साथ गा चुकी थी। चमकीला का सोलो करियर उस वक्त स्टार्ट हुआ जब जब सुरिंदर शिंदा इंग्लैंड के एक दौरे पर गया। शिंदा अपने साथ सुरिंदर सोनिया की बजाय गुलशन कोमल नाम के एक सिंगर को कनाडा के दौरे पर साथ लेकर गया। सुरिंदर सोनिया के कहने पर ही चमकीला ने अपने पहले एल्बम को रिकॉर्ड करवाया। इस एल्बम में सोनिया और चमकीला की जोड़ी ने आठ ड्यूट गाने गाए, आठ गाने रिकॉर्ड किए और चरण आहूजा के तैयार करदा मौसीकी के साथ उन्नीस सौ अस्सी में एल्बम तकवे ते तकवा जारी किया। इन गानों की शायरी खुद चमकीला ने लिखी थी और ये गाने पूरे पंजाब में हिट हुए। उन्नीस सौ अस्सी में चमकीला ने महसूस किया कि सिंगर सुरिंदर सोनिया के शोहर, जो सोनिया के मैनेजर भी थे, इनकी तरफ से इन्हें काफी कम तनख्वाह मिलती थी, इन्हें कम मुआवजा मिलता था। इसलिए चमकीला ने अपना ग्रुप, अपना बैंड बनाने का फैसला किया और बहुत कम वक्त के लिए कुछ साथी फनकारों के साथ काम भी किया।
जिनमें मिस उषा किरण, अमर नूरी और इसके अलावा कई फनकार शामिल थे। चमकीला अपने लिए एक लॉन्ग टर्म सिंगर पार्टनर ढूंढ रहे थे जिसके साथ वो डुएट गा सके। कि इसी दौरान में इनके एक साथी गुलकार ने जो इनके साथ गा रहे थे, जिनका नाम कुलदीप मानिक था, उन्होंने अमरजोत गुलकारा का मशवरा दिया जो मानिक के साथ कभी कभार गाया करती थी और उनके एक नए एल्बम में भी साथ गा रही थी। चमकीला के पास अमरजोत के बारे में ज़्यादा मालूमात नहीं थी, वो ज़्यादा उसके बारे में नहीं जानता था, सिवाय इस बात के सिवाय इस बात के कि वो पहले से शादीशुदा थी। लेकिन सिंगिंग में करियर बनाने के लिए उन्होंने अपनी शादी अपनी शादी को ख़त्म कर दिया। अमरजोत ने अपने शोहर से अलादगी इख्तियार कर ली थी ताकि वो अपनी सिंगिंग करियर को आगे कंटिन्यू कर पाएं। अमरजोत अब चमकीला की मुस्तकिल पार्टनर बन चुकी थी। चमकीला के साथ एक परमानेंट सिंगर बन चुकी थी जो कि चमकीला के साथ डुएट गाने गाती थी। चमकीला के गाने के लिए फीमेल सिंगर के वॉइस रिकॉर्ड करवाती थी। शमशेर सिंह सोही ने अमरजोत की ज़िंदगी के बारे में एक किताब लिखी जिसका नाम है जिसका नाम है अमरजोत दे आखिरी बोल। इस टाइटल से इनकी बायोग्राफी मौजूद है। Amar Singh Chamkila ने ज़्यादातर जो शायरी की ज़्यादातर जो शायरी लिखी उसमें लड़कपन के बारे में और गैर अज़दवाजी ताल्लुकात यानी शादी के अलावा दूसरी औरतों या मर्दों के ताल्लुकात के बारे में गानों में शायरी लिखी। इसके अलावा शराब नोशी और मनशियात के इस्तेमाल पर भी तबसरे इसमें शामिल थे। इस जोड़ी की शोहरत न सिर्फ पंजाब में फैली बल्कि बैरून मुल्क बल्कि बैरून मुल्क मौजूद पंजाबियों तक इनकी शोहरत फैल गई। उस वक्त इस वक्त चमकीला के बारे में भी एक अफवाह फैल चुकी थी कि चमकीला को अपने साथी फनकारों से ज़्यादा बुकिंग मिल रही थी, इनको ज़्यादा फंक्शंस में बुलाया जा रहा था बनिस्बत इनके बाकी साथी फनकारों के। गुलजार सिंह शौकी ने चमकीला की ज़िंदगी के बारे में किताब लिखी, एक बायोग्राफी लिखी जिसका नाम आवाज़ मर्दी नहीं। इस किताब की तहकीक के दौरान उन्होंने चमकीला के बारे में एक बात जानी। चमकीला जब अपनी मकबूलियत के अरूज पर था तो चमकीला साल के तीन सौ पैंसठ दिनों में से तीन सौ छियासठ शोज करता था। चमकीला पूरा साल बिजी रहता था। चमकीला की बुकिंग साल के हर एक दिन की थी, बल्कि दिन में एक से ज्यादा शो भी किया करते थे। इनकी असैसिनेशन कैसे हुई, इनका कत्ल कैसे हुआ, इसकी वजह क्या बनी। चमकीला और अमरजोत और इनके बैंड के बाकी साथियों समेत जब ये लोग पंजाब के एक गांव महसमपुर में पहुंचे, जहां ये लोग एक शादी में परफॉर्म करने वाले थे, वहां पहुंचने के बाद इनको गोली मारकर हलाक कर दिया गया। और ये उस वक्त हुआ जब वो 8 मार्च 1988 में तकरीबन दिन के 2 बजे अपनी गाड़ी से बाहर निकल रहे थे कि मोटरसाइकिल सवारों को एक गिरोह ने कई राउंड फायर किए, जिससे चमकीला, अमरजोत और इनका एक साथी और इनके बैंड का एक साथी जो ढोलक जो ढोलक बजाता था, फायरिंग की वजह से मौके पर ही हलाक हो गए और उनके कुछ साथी जख्मी हुए। चमकीला पर हुई इस फायरिंग के सिलसिले में कभी कोई गिरफ्तारी ना हो सकी। इस केस के सूरत में किसी को भी गिरफ्तार ना किया गया और ना ही कभी ये केस कभी हल हुआ। और ये भी कहा जाता है कि मुबैना तौर पर उस वक्त सिख मिलिटेंट जो थे, सिख मिलिटेंट सिख अक्सरियत पसंदों ने चमकीला पर हमला किया था।
इस स्टोरी की सर्च के दौरान दो से तीन बातें जो चमकीला के केस के हवाले से सामने आई वो ये थी, चमकीला का मर्डर केस जो है वो एक अनसॉल्व मिस्ट्री है, एक अनसॉल्व केस है जो अभी तक हल नहीं हो सका। लेकिन इसके बारे में कुछ क्या सराइयाँ की गई या उस वक्त के लोगों ने खुद से जो तहकीक की होगी वो ये थी, चमकीला का ताल्लुक हिंदू मजहब की सबसे छोटी ज़ात से था और ये ज़ात दलित थी, जबकि अमरजोत का ताल्लुक सिख कम्युनिटी की सबसे ऊंची ज़ात से था और ये कहा जाता है कि ये एक ऑनर किलिंग थी। अमरजोत और चमकीला को इस वजह से मार दिया गया कि दोनों का ताल्लुक जो है वो मुख्तलिफ ज़ात से था, जो कि माशरे के रिवाज के मुताबिक नाकाबिले कबूल था, जिसकी वजह से ये ऑनर किलिंग हुई। अमरजोत के साथ चमकीला को भी मार दिया गया। सेकंड जो रीजन है, चमकीला की महारत, हुनर और उसका टैलेंट ही उसकी जान जाने की वजह बना। चमकीला पूरी इंडस्ट्री में छा चुका था और सिर्फ इनको ही फंक्शंस पे बुलाया जाता था, ना कि बाकी फनकारों को। और ये क्या सराय की गई, शायद इनके साथी फनकारों ने ही इनका मर्डर करवाया है। और तीसरी वजह, इनकी शायरी को फहश समझा गया। इनके गानों की शायरी जो है वो फहश थी, जिसकी वजह से सोसाइटी पर बुरा असर पड़ रहा है। और चमकीला की शायरी का बुरा असर जो है वो पंजाब की सकाफत और रस्म रिवाज पर बुरा असर पड़ रहा है। इनके फहश गानों की वजह से इनको मर्डर किया गया। ये उस वक्त की चैमगोइयाँ थी। इनमें से कौन सी बात सही है ये तो वही लोग ज्यादातर जानते हैं जिन्होंने इनको मर्डर किया। या चमकीला की तरक्की और कुदरती सलाहियत ही उसकी दुश्मन हो गई। चमकीला की शोहरत और इनके टैलेंट ने दुनिया पर क्या असर छोड़ा। हिंदुस्तानी हिंदुस्तानी फिल्मी मौसीकार जिनका नाम अमित अमित त्रिवेदी है, उन्होंने चमकीला को एक legend, the Elvis of Punjab कहा। एल्विस हॉलीवुड के एक बेहतरीन सिंगर हैं। Elvis of Punjab, Elvis Hollywood के एक मशहूर सिंगर हैं। एल्विस ऑफ पंजाब यकीनन चमकीला के लिए एक बड़ा टाइटल होगा। बरतानवी हिंदुस्तानी मौसीकार पंजाबी एमसी ने भी चमकीला को चमकीला को एक अच्छा सिंगर करार दिया है। चमकीला की जिंदगी पर महसमपुर नाम की एक मूवी बनाई गई, जो 2018 की एक हिंदुस्तानी मज़ाहिया फिल्म है जो चमकीला की जिंदगी पर बनाई गई है। ये एक तंजिया मूवी है। इस मूवी को कबीर सिंह चौधरी ने प्रोड्यूस किया और इसको डायरेक्ट भी किया। अभी रिसेंटली एक और फिल्म चमकीला की जिंदगी पर बनाई गई है। ये फिल्म इम्तियाज अली ने बनाई है, जिसमें मशहूर सिंगर दलजीत सिंह और परिणीति चोपड़ा। इस फिल्म में चमकीला का किरदार दलजीत दोसांझ ने अदा किया है, जबकि अमरजोत का किरदार परिणीति चोपड़ा ने किया है। ये मूवी इस साल रिलीज होगी। Amar Singh Chamkila के जो एल्बम्स रिलीज हुए उनकी लिस्ट ये है। Amar Singh Chamkila Surinder Sonia EP 1981 में रिलीज हुआ। सुरिंदर सोनिया Amar Singh Chamkila ईपी 1982। मित्रा में खंड बन गई ईपी 1983 में रिलीज हुआ। नेक्स्ट एल्बम चकलो ड्राइवर पुरजेनू ईपी। नेक्स्ट है जीजा जीजा लक मिनले एलपी 1983 में। नेक्स्ट है हिक उत्ते सो जावे एलपी 1985 में रिलीज हुआ। नेक्स्ट है भूल गई मैं एलपी अगेन 1985 में रिलीज हुआ। नेक्स्ट है रात नू सुलह सफाइयां ईपी 1985 में। शरबत वांगू कुट भर ले एलपी उन्नीस में बाबा तेरा नानका नाम जप ले, उन्नीस सौ छियासी में तलवार में कलगीर दी हाँ, उन्नीस सौ पचासी में याद आवे वार वार एलपी उन्नीस सौ अठासी में रिलीज हुआ। ये एल्बम सिंगर चमकीला की वफात के बाद रिलीज हुआ।